क्योंकि manish kashyap को गिरफ्तार किया गया, अभी वो न्यायिक हिरासत में है, तो उनके द्वारा एप्लीकेशन दिया गया। ये सामान्य प्रक्रिया हर एक केस में ये होता है। इसमें पुलिस की तरफ से कोई त्रुटि नहीं है, ना अनुसंधान की, ये प्रक्रिया का हिस्सा है।
नमस्कार, आप देख रहे हैं news4nation और मैं स्वाति पांडे आपके साथ। bihar के फेमस youtuber manish kashyap से जुड़ी बड़ी अपडेट सामने आई है। बता दें कि manish kashyap की मुश्किल एक बार फिर से बढ़ने वाली है। दरअसल bihar पुलिस manish kashyap को एक बार फिर से remand में लेना चाहती है। दरअसल manish kashyap तमिलनाडु से bihar शिफ्ट हो गए हैं। bihar के बेऊर जेल में manish kashyap को इस वक्त रखा गया है। आपको बता दें कि ईओयू यानी bihar आर्थिक अपराध इकाई के एसपी सुशील कुमार ने ये पूरी जानकारी दी है कि आखिरकार क्यों manish kashyap को एक बार फिर से bihar पुलिस अपने remand में लेना चाहती है। दरअसल तमिलनाडु के जेल में manish kashyap करीब 3 से 4 महीनों के लिए बंद थे। उसके बाद उन्हें जो है bihar बुलाया गया। bihar में दरअसल बेतिया कोर्ट में manish kashyap की को लेकर के सुनवाई हुई, जहां कोर्ट ने manish kashyap को से रिलेटेड बड़ी अपडेट दी। कोर्ट ने ये फैसला किया कि manish kashyap को अब तमिलनाडु नहीं भेजा जाएगा, वो bihar में ही रहेंगे। और अब जो है आर्थिक अपराध इकाई के एसपी सुशील कुमार ने ये बड़ी जानकारी दी है कि manish kashyap से एक बार फिर से bihar पुलिस जो है वो पूछताछ करना चाहती है, उन्हें remand में लेना चाहती है। आपको सुनवाते हैं ईओयू यानी आर्थिक अपराध इकाई के एसपी सुशील कुमार की तमाम बातों को।
देखिए, न्यायिक प्रक्रिया है कि जब भी कोई अभियुक्त फरार रहता है तो उस स्थिति में उसका वारंट और उसके बाद कुर्की जब्ती की जाती है। और जब अभियुक्त न्यायालय में फिर से उपस्थित होता है या पुलिस पकड़ के करे या आत्मसमर्पण करे, उसके बाद वो प्रोसेस है, चूँकि अभियुक्त अब न्यायिक अभिरक्षा में है, तो जो कुर्की जब्ती का जब्त सामान होता है वो न्यायालय के आदेश से वापस किया जाता है। इस मामले में भी यही प्रक्रिया अपनाई गई है। क्योंकि manish kashyap को गिरफ्तार किया गया, अभी वो न्यायिक हिरासत में है, तो उनके द्वारा एप्लीकेशन दिया गया। ये सामान्य प्रक्रिया हर एक केस में ये होता है। इसमें पुलिस की तरफ से कोई त्रुटि नहीं है, ना अनुसंधान की, ये प्रक्रिया का हिस्सा है।
दरअसल bihar के youtuber manish kashyap के घर का कुर्क किया हुआ जो सामान था वो रविवार को ही रिलीज कर दिया गया। बेतिया सिविल कोर्ट के आदेश पर पुलिस ने सामान मुक्त कर दिया है। manish kashyap की मां मधु देवी और भाई करण कश्यप कोर्ट के आदेश लेकर मझौलिया थाना पहुंचे थे। मझौलिया थाने की पुलिस ने कुर्की में लाए गए सामानों की कागजी प्रक्रिया पूरी कर फिर मनीष के परिजनों को सौंप दी। सामानों को मुक्त कराने के बाद ट्रैक्टर पर लाद कर अपने गांव महानवा डुमरी लाया गया। बता दें कि manish kashyap के भाई करण कश्यप ने बताया कि किसी वक्त के व्यक्ति के घर को पुलिस कुर्की करती है तो वीडियो बनाती है, लेकिन मेरे घर की कुर्की के दौरान वीडियो नहीं बनाया गया था। पुलिस ने वीडियो दिखाने को लेकर कहा तो किसी तरह का फुटेज नहीं दिखाया गया। तो देखिए, बीते दिनों manish kashyap के घर का जो सामान को कुर्की जब्ती कर उठा लिया गया था, वो सारे सामानों को bihar पुलिस ने वापस कर दिया बेतिया कोर्ट के आदेश पर। और बेतिया कोर्ट के ही आदेश पर manish kashyap को तमिलनाडु नहीं भेजा गया, bihar में ही रखा गया है। इस वक्त वो bihar के जेल में है और अब manish kashyap को एक बार फिर से bihar पुलिस जो है वो remand पर लेना चाहती है और उनसे पूछताछ करना चाहती है। ये बड़ी अपडेट manish kashyap से जुड़ी निकलकर सामने आई थी। इस खबर में बस इतना ही और वीडियोस और अपडेट्स के लिए आप देखते रहें news4nation।